हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और crypto Bar में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में फिर से bitcoin के बारे में बात करेंगे क्योंकि bitcoin में यहाँ पे एक पॉजिटिव मोड आ चुका है। क्या है वो पॉजिटिव मोड, कहाँ तक हम जा सकते हैं, मार्केट अभी और नीचे जाएगी या नहीं जाएगी, पूरी बात बताऊंगा डिटेल में। वीडियो को ध्यान से देखना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर देना ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे और आपको मार्केट के बारे में सही जानकारी मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। तो चलते हैं Binance के bitcoin के चार्ट पे। ये हमने एक नया चार्ट बनाया हुआ है जिसको आजकल हम ट्रैक कर रहे हैं। तो ये है फोर आवर का चार्ट bitcoin का, और यहाँ पे वो गुड news क्या है वो मैं पहले आपको बताता हूँ, क्या वो पैटर्न बना है जिससे ऊपर जाने के संकेत मिल रहे हैं। तो यहाँ पे एक बहुत ही प्यारा सा डब्ल्यू पैटर्न बन चुका है। अभी तक की जो कंडीशन थी, अभी तक के जो हालात थे, price कंटिन्यू नीचे ड्रॉप हो रहा था, लेकिन अभी bitcoin ने क्या किया, bitcoin ने एक डब्ल्यू पैटर्न बना दिया है यहाँ पे, जो कि हमें इंडिकेशन दे रहा है कि अब यहाँ से price ऊपर की तरफ ब्रेकआउट लेगा और 95% चांसेस है कि यहाँ पे bitcoin ऊपर की तरफ ही जाए हल्का फुल्का करेक्शन करके। ठीक है, वो एक अलग बात है कि कोई नेगेटिव news आ जाए तो यहाँ से price ड्रॉप हो जाए और ये जो डब्ल्यू पैटर्न है ये काम ना करे। ठीक है, अगर इस बीच कोई नेगेटिव news नहीं आती, सारी चीज़ें पॉजिटिव चलती है, तो ये डब्ल्यू पैटर्न अपना काम करेगा और यहाँ से सीधा ब्रेकआउट ऊपर की तरफ होगा। और ब्रेकआउट कहाँ तक होगा वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो देखिए, ये इसका बेस पॉइंट हो गया और यहाँ पर ये डब्ल्यू पैटर्न हमारा कंप्लीट हुआ। तो यहाँ से यहाँ तक का ये हो गया डब्ल्यू पैटर्न। ठीक है, अभी यहाँ से यहाँ तक की हाइट जितनी भी होगी उतना price ऊपर जाएगा। तो इसको ले लेते हैं यहाँ तक। ये देखिए सीधा सीधा ब्रेकआउट हो गया हमारी जो डैश वाली लाइन थी इसका। और इसका ब्रेकआउट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये एक बुलिश फॉलिंग वेज है और अगर price ऊपर की तरफ इसमें ब्रेक होता है तो फिर price जो हमारा जो टारगेट है वो है 48,000 तक का। तो यहाँ पे सारी चीज़ें अभी पॉजिटिव है, एमएसीडी भी पॉजिटिव है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ है। मैंने कल की वीडियो में बताया था कि price वापस से नीचे की तरफ ड्रॉप हो सकता है 37,500 या फिर 37,000 तक मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं price आया 37,520 तक, ठीक है, या 37,510 तक के आसपास price आया था, वापस से ऊपर चला गया है ना। अभी यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिव माहौल बन रहा है bitcoin में, तो देखते हैं ये पॉजिटिव माहौल ब्रेकआउट तक वर्क करता है नहीं करता है। ब्रेकआउट अगर होता है तो price एक सक्सेसफुल तरीके से ऊपर जाता है या नहीं जाता है, वो भी बाद की चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ पे अभी तक जो भी चीज़ें हमें पता चल रही है वो पता चल रही है कि अब bitcoin में एक पॉजिटिव मोड आने वाला है। तो ये तो हो गया फोर आवर का। अभी वन आवर का देखते हैं कि शॉर्ट टाइम फ्रेम में क्या चल रहा है। तो वन आवर में यहाँ पे रेजिस्टेंस इसने ले लिया है और सपोर्ट ये कहाँ पे ले सकता है, ठीक है। एमएसीडी के हिसाब से वन आवर में थोड़ा सा बेरिश दिखाई दे रहा है price, तो सपोर्ट ये ले सकता है बोलिंगर बैंड की इस वाली लाइन पे, यानी कि 38,300 तक price अगेन आके ऊपर की तरफ जा सकता है। तो यहाँ पे ये चांसेस हैं अभी शॉर्ट टाइम फ्रेम में।
अब सीधा चलते हैं डेली पे। तो यहाँ पे जो डेली की कैंडल है वो बहुत ज़्यादा बुलिश हो चुकी है आज की जो कैंडल है, और ये देखिए कितनी बढ़िया कैंडल बन चुकी है। अब ये कैंडल यहाँ पे अगर इस रेड वाली कैंडल से बड़ी क्लोज हो जाती है, वैसे बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये बड़ी ही क्लोज होगी, तो ये बुलिश इनगल्फिंग पैटर्न बन जाएगा और यहाँ से फिर price ऊपर जाने की जो संभावनाएं हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अब यहाँ पे नीचे आते हैं एमएसीडी पर, तो यहाँ पर भी जैसे कि मैंने कल भी बताया था कि क्रॉस ओवर की तैयारी पूरी पूरी चल रही है, डेली में हम बुलिश हैं। तो यहाँ पे क्रॉस ओवर ऑलमोस्ट होने ही वाला है इस बार, बिल्कुल क्लोज हैं ये लाइंस, आप देख सकते हैं, और बार भी बिल्कुल एकदम छोटा है। एक बार इस पे देख लेते हैं ट्रेडिंग व्यू पे एमएसीडी, क्योंकि वहाँ पे कलर्स थोड़े से क्लियर नहीं हो रहे हैं। तो देखिए ये फोर आर की एमएसीडी है, यहाँ पे फोर आर में भी हम थोड़ा सा पॉजिटिव हैं, और डेली के अगर देखें एमएसीडी तो डेली में भी हम लोग पॉजिटिव हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम क्लियर कट हमें दिखाई दे रहा है कि क्रॉस ओवर बहुत ज़्यादा नज़दीक है, और कल का जो बार होगा वो ग्रीन होगा। यहाँ पे क्रॉस ओवर कल तक हो चुका होगा अगर सब कुछ ठीक ठाक चलता रहा तो। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, और अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। समय देने के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।